ब्लॉग बॉस्टर मुवीज देखने के लिए सब्सक्राइब करें एने स्टुडियोज और बेल एक उन दबाई रुक क्यों गए बर्खुरदार अपनी महभूबा का दामन ठामे हुए आगे बढ़िये अब हमारी आखों में आखें डाल के जवाब दीजिये क्या तुमने ये नहीं कहा था कि मैं तसी क्यूमत पे भी इस लड़की को नहीं अपनाऊंगा हाई कोर्ट में मुकदमा लड़ूँगा सुप्रीम कोर्ट तक जाओंगा कहा था और ये भी तो कहा था कि मैं साथ साल की सदा काटने को तयार हूँ मगर इस लड़की से हर्गिस शादी नहीं करूँगा ये भी कहा था तो फिर आज गया हो गया कौन सा तूफान उमन पड़ा कि जिस लड़की को हमारा खांदान अपने पेरों की धूल समझता है उसी को तुमने अपने सर पर बिठा जिया जिस लड़की ने हमें शेहर भर में बेहिजद्द किया उसे तुम अपने बिद में बशा बैठे जिस लड़की का रुत्बा हमारे घर में एक नौकरानी से भी उचा नहीं होना चाहिए था उसे तुमने हमारे बरावरा कर ख़वा कर दिया क्यूं राज क्यूं वो मेरी भूल थी जिस के लिए मैं शर्मिंदा हूं जिस भूल पर तुझे आज शर्म आ रही है वो भूल भी तू नहीं की थी खलत उस भूल के जिम्दार भी आप है बच्पन में जब मैंने माली की पीट पर कोड़े बरसाए थे तो आपने क्या कहा थे हम अमीर हैं ये हमारा पैदाशी हक है कि हम जोन करें वो गरीब है जोनसेहना उसका मुकदर है गरीब और अमीर की खाई? मेरे दिल औ दिमाग में किसने खुदी? आपने! पैशो की तलवार मेरे हादों में किसने थमाई? आपने! इंसान को इंसाना समझने की तालीम किसने दी? आपने! वाँ भांजे वाँ वेरी गुड वेरी गुड तुम्हारी बातें सुनकर मुझे अफसोस नहीं हुआ बलके खुशी हुई कि तुमने बोलना तुसी का अलफाज जरूर तुम्हारे है लेकिन जबान इस नागिन की है मामा जी तुम्हारी रगों में कल तक मेरी बहन का दूध और मेरे जीजाजी का खून दौरता था लेकिन इसने तो अपना पूरा जहर भर दिया तुम्हारे जिसमें जिस देवर ने कभी अपनी भावी से उची आवाज में बात नहीं की थी वही आज अपने बाप से बत्तमीजी कर वैठा सारे फसाद की जड़ ये है ये जिस दिन से इस मन्हूस ने इस घर में कदम रखा है कोशलिया जैसी नोकरानी हमारी चोकट पर थूकर चली गई और मेरी प्यारी भाजी सुधा अगवान को प्यारी हो गई अरे जनम जली क्या तू पूरे खांदान को निकल कर ही जाएगी उठा कर फेंग दो इसे घर से बाहर खबरदार जो किसी ने भी क्या खरेगे तू मैं भूल जाओंगा कि आप मेरे बाप हैं और मैं आपका बेटा तो क्या मुझ पे हाथ उठाएगा तू सबसे पहले मैं इस फसाद की जड़ को बाहर निकलता हूं ऐसी घलती मत कीजिए कि लोग आपको राय बहादूर कहना छोड़ दें चलिए अब हम यह नहीं रहेंगे माला, माला! कि माला, कि माला करेँ worlds मुझ ठोका थच जलता है तो कि आक्ड़ देख है कि माला, कि अ अ नहीं उलत्ता की रहेंगे माला, कि दोब है दोक्टर साब, मेरी माला बच जाएगी ना उसकी हालत बहुत नाजुक है, अभी कुछ कहा नहीं जा सकता, बट वी आ ट्राइंग हलो, इंस्पेक्टर खान यह, इंस्पेक्टर खान, मैं जुएल हॉस्पिटल से डक्टर सुश्मिता माथूर बोल रही हूँ, एक केस रिपोर्ट करवाना है, इंजिरी ओफ तर स्कल, केस बहुत सेरियस है, किसको चोट लगी है, मशूर इंडेसलिस्ट राई बहादूर जी क कि पाल सिको रिए मेरी माला के हत्यारो, वो तो मर गई, अब तुम भी जिन्दा नहीं रहोगे राज, माला कैसी है? राई साहब, आप फौरण मामा जी और शार्दा देवी को लेके शहर से बाहर चले जाएए मैं कोट में साबित कर दूँगा कि वारदात के समय आप लोग शहर में थे ही नहीं नहीं राई बहादूर के कानूनी दलाल, दे फोन मेरे बाप को राज मिस्टर राई बहादूर, अगर मेरी माला को कुछ हो गया, तो समझ लेना तुम्हारा छोटा बेटा मर गया साथ में बड़ा बेटा भी मर गया बाबुजी, क्या हुआ? जीजा जी, कुछ बोलते क्यो नहीं? राई बहादूर साथ, कहां जा रहे हैं? उनों बेटों ने इस बरसों की मेहनत से बनाई हुई हवेली को एक ही ठोकर में रेक के घिरोंदे की तरह बिखेर दिया मेरे अंकार के मुँपर ठूक दिया, कहने लगे, जाओ राए बहादूर, हम तुम्हारी आौलाद नहीं, खरीद सकते हो तो अपनी दौलत से दो बेटे खरीद लो वाओ, उपर वाले, तुने आज एक ही ठोकर में मेरी सारी दुनिया में टा दी जीजा जी, जीजा जी ये बुढधा तो सठ्या गया है, खुद तो मरेगा साथ में हमें भी जेल की चक्की पिसवाएगा वकील साब, अब आप भी कुछ करिये ना हम मेरे हाथ में कुछ नहीं रहा, सब कुछ माला के बयान पर डिबेंड करता है मतलब की हमारी जान अब माला की मुठी में कैद है? बिलकुल डॉक्टर, कैसी है मेरी बहूँ? अभी कुछ नहीं का जा सकता, शायद ऑपरेशन करना पड़े तो कीजिए, दुनिया की बड़े से बड़े डॉक्टर सर्जन को बिलाईगे जितने पैसे लगे लगा दीजिए देखे, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं सिर्फ कोशिश नहीं, डॉक्टर मुझे मेरी बहु चाहिए मैं आपके पाउं पढ़ता हूँ मैं आपसे भीक मंगता हूँ राय बहादर दॉलत के बगार जी सकता है अगर रॉलाद के बगार बिलकुल नहीं डैरी, फ्लीज, समाल लिये अपने आपको मुझे माला का प्यान लेना है आप बाहर इंतजार कीजी जब यह होश में आ जाएगी मैं आपको बुला लूगी कहें इंस्पेक्टर साहब मैं अपना बयान देना चाहता हूँ आज सुबा सुबा मेरा और माला का जगड़ा हुआ और घुस्से में आके मैंने उसके सर पर इंस्पेक्टर साहब गुनिगार यह नहीं मैं हूँ यह आप लोग क्या आप तुम चुप रहो जी दोनों फासी पर खुदी चड़ते हैं तो चड़ जाने दीजे इनके मरते ही करोडों की दॉलत हमारी हो जाएगी हारामजादी कितना बढ़ा कुऊ हैं तेरे अंदर जितनी भी दॉलत डाल दी चाहें कभी भंता ही नहीं रमेश आप बीच में मत बोलिये डैडी यही है वो चड़ जिसने इस खांदान की हर शाक को जहरीला बना दिया है अरे तु आरत नहीं डायन है डायन पेरे डैडी का घमन तूटकर पिखर चुका है लेकिन तेरी भूक अभी तक नहीं मिटी तु जैसी औरत तो धक्के वार कर घर से बाहर निकाल देना चाहिए Congratulations माला की जान को आप कोई खत्रा नहीं आप लोग उससे मिल सकते हैं बिलकुल नहीं जब तक इंस्पेक्टर खान माला का बयान नहीं ले लेता आप लोगों में से किसी को भी अंदर जाने की जाज़त नहीं है करतार सिंग मैं तुम्हेरा कुसूरवार हूँ जो सजा चाहो दे दो माला तुमारे सर पर ये चोट कैसे लगी? जी मैं ये जानना चाहताँ कि तुम्हें किसने मारा इंस्पेक्टर साहब, मुझे किसी ने नहीं मारा फिर ये चोट कैसे लगी सीडियों से उतर रही थी, पाउ फिसल गया तुम सच कह रही हो? जी मला का कहना है कि पाउ फिसल जाने से उसे चोट लगी है इसलिए अब कानून को किसी पर कोई शुबा नहीं आप लोग अंतर जा सकते हैं माला, मुझे माफ कर दो बेहन ऐसा मत कहो एक औरत से उसका सुहाग चीनने की जो मैंने कुस्ताखी की है वो तो माफी के काबिल भी नहीं है घरती इंसान ही करता है, भगवान नहीं शाबाश बेटी तुमने हम सब को माफ करके ये साबित कर दिया कि इंसान पैसों से नहीं परवरिश से बड़ा होता है ओ देखा पुतर उपर वाले के घर में देर है अंदेर नहीं